जब पहली बार असेंबली लाइन से बन करने है निकली थी तब ही से अमेरिकन्स को कार से बड़ा लगाव रहा है उनके लिए ये कपड़ों या टैटू चैसी नीजी चीज़ें हैं यानि उनकी जिन्दगी से जुड़ी चीज़ हॉलिवुड जानता है कि अमेरिकन्स को उनसे प्यार है चाहे बात एडवेंचर की हो हम इन से बात करते हैं इन्हें नाम देते हैं हम इन से लगाते हैं रेज चलो एक राइट पर चालते हैं इन्हें बरबात करते हैं लेकिन ज्याद तर प्यार ही करती हैं इसलिए मैंने सोचा कि क्यों ना इन्हें चुराने वाले लोगों के बारे में एक स्टोरी की जाए अमेरिका में औसतन हर 36 सेकंड में एक कार चोरी हो जाती है क्योंकि इससे कमाई मोटी है और कार को चुराने में लगता है बस चंद सेकंड का वक्त अगर लोग बहार आगे तो हुआ है ओमाई गॉड इसे तो बस पांच सेकंद से भी कम वक्त लगा कमाल है कि मुड़े हुआ है ओक हम पहुँच कई कि अधियन से धान से हुमाई गॉटून यह तो भागलपन है अज रात यह कितनी कार्स आने वाली है यहां अकसर पांच हजार यह उससे जादा गाड़ी आती हैं. क्या वाकरी? यहां, बिल्कुल. तो यह सारी कार्ज यहां इकठा होती हैं और स्टंट करती हैं. लेकिन यह लीगल नहीं है, ना? पदा नहीं मुझे. नो कॉमेंट. नो कॉमेंट. कि देर रात होने वाले इन मीटअप्स की जगह से शुरुवात की जा सकती है. इन मेंसे ज्यादतर लोगों की तरह, मैंने भी कई सोशल मीडिया पोस्ट के जरिये नियू यॉक सिटी की इस लोकेशन का पता लगाया. इसके बारे में एकदम आखरी वक्त में पता चला, ताकि इस जगह को पुलिस से खत्रा ना हो. इस अंडरग्राउंड कार कल्चर को फास्ट एंड फ्यूरियस मूवी का असल रूप कहा जा सकता है. क्या कहा? कार्स हवा में उड़ रही हैं? फ्रेंचाइज के काम्याबी के बाद ऐसी इवेंट्स की लोकप्रियता आस्मान चूने लगी है. लेकिन इसमें हिस्सा लेने वाले सभी लोगों के पास कोई फैंसी कार नहीं होती. तो ये मीट अप्स जॉइ राइडर्स की एक पसंदीदा जगा बन गए है. क्या आप किसी ऐसे को जानते हैं जो कार चुराते हैं? नहीं. मैं जैसे किसी भी शक्स को नहीं जानता. अगर पता चले तो बताएंगे मुझे? नहीं. बिल्कुल नहीं. अमेरिका में कई दशक तक कार चुरी कम रही. लेकिन 2020 में फिर बढ़ गई. करीब 9 लाख कार्स चुराई गई. येस सर्व. कभी आपने कोई कार चुराई है? चुरी किये? आँ, बिल्कुल किये. जब मैंने पहली गड़ी चुराई थी, तो मैं 16 साल का था. मैं अब एंथनी नाम के एक शक्स से बात करने वाली हूँ. किसी कार को चुराना कितना आसान होता है? आसान होता है? देर नहीं लगती. मैं एक टो ट्रक ड्राइवर हूँ. तो बहुत से लोग मुझे ऐसी कार्स ढोड़ने को कहते हैं, और मुझे काफी पैसे भी देते हैं. मैंने सुना है कि टो एंड गो, कार चुराने के कई मामूली, लेकिन पॉपिलर तरीकों में से एक है. किसी कार्स ओर के पास कभी-कभी सही टूल्स का होना जरूरी होता है. कभी-कभी हतियार की जरूरत पड़ती है. लेकिन कभी-कभी टार्गेट्स लापरवाब ही होते हैं. और ये सर्वेलिन्स वीडियो है, अमेरिका में चोरी हुई करीब आधी कार्स वावस अपने मालिकों के पास पहुँच जाती है. यानि तीन सौ अरब रुपए की कार्स मिल ही नहीं पाती. और ये पहुँच जाती हैं यूजड कार लॉट से चौप-शौप सग. तो पुलीस आ गई है और लोग इदर उदर भाग रही हैं. चलो चलो निकलो निकलो. और सब अपनी अपनी कार्स की तरफ दोड़ रहे हैं. वो देखिए. क्या बात है? आँ देखिए अब पुलीस वाले सडक ब्लॉक कर रहे हैं. आपके क्या उम्र है? 20 साल का उम्र है. अब तक जितनी कार्स आपने चुराई हैं उससे कितना पैसा कमाया? मुझे लगता है कि करीब 45 लाग तो कमाया होगा. हम इनके पार्ट्स निकाल लेते हैं. ऐसी कार्स अकसर इस्ट कोस्ट पर चुराई जाती हैं. लेकिन अकसर ऐसा नहीं करते हैं हम लोग. एंथनी ने मुझे बताया कि किसी चुराई कई कार के पार्ट्स का पता लगाना पुलिस के लिए मुश्किल होता है. लेकिन मोटा पैसा कमाने वाले चोरों को ज्यादा रिस्क लेते हुए पूरी कार को ही बेचना होता है. जुड़ी एक अंडरग्राउंड सप्लाई चेन है. ये इस गोरक धन्दे के सबसे ज्यादा मुनाफिवाले स्मगलिंग रूट्स में से एक है. तो ये होता कैसे है कि एंटी थेफ्ट टेकनालोजी से लेस दो हजार किलो वजनी कोई कार पूरी तरह से गायब हो जाए? ये जाती कहां है? और इतने पेचीदा ओपरेशन को चलाता कौन है? और मैं इसी बात को जानना चाहती हूँ. ओके तो हम पहुँच गए हैं. हम निवर्क ये अपोर्ट से बस दो मिनट दूर हैं. मुझे लगता है मैं इस होटेल में पहले भी रुख चुकी हूँ. मैंने सुना है कि ऐसे इंटरनाशनल कार्ट थेफ्ट रिंग्स में से एक इसी सड़क पर आगे निवर्क निव जर्सी से कुछ किलो मीटर दूर मौजूद हैं. काफी वक्त तक इस शेहर को चोरी हुई कार्ज की राजधानी कहा जाता था. हाई, मरियाना. आप नंबर वन है? मैं आपको यही कहूँ. हाँ, नंबर वन. सालों तक, नंबर वन एक ऐसे ऑपरेशन का हिस्सा रही है, जो बहुत महंगी लक्जरी गाड़ियों को विदेश पहुचा देते हैं. आपने बताया कि आपने इस तरह की कई गाड़ियां चुराई हैं, और अभी भी आप जो कार इस्तेमाल कर रहे हैं, वो भी सीम मॉडल की है. तो आप ऐसी कितनी गाड़ियां चुरा चुकी हैं? अब तो याद भी नहीं है, शायद हजारों चुराई होंगी. क्या इसी मेक एंड मॉडल की हसारों कार्स हैं? यह आपकी फेवरेट है क्या? मेरे कोई फेवरेट नहीं है, मेरा फेवरेट है पैसा. लेकिन फिर किस्मत जवाब दे गई. दो साल तक चले ऑपरेशन जैग्ट के अभियान के बाद, पुलिस ने सैकणों कार्स जब्द की, जिनकी कीमत 90 करोड रुपए के आसपास थी. साथी नमबर वन समेत 50 से भी ज्यादा कार रिंग मेंबर्स पर मुकदमा चला. जब मैंने सुना कि उन्हें जेल से छोड़ दिया गया है, तो मैंने उन्हें धून निकाला. शुरू में वो कैमरा पर बात करने से हिचक रहे थे, क्योंकि उनके मुताबिक वो ये काम छोड़ चुके थे. लेकिन फिर वो हमें अपनी कुछ पुरानी ट्रिक्स दिखाने को तैयार हो गए. चलो, हाँ बूलू. जा काहां पर है ये फ्रेंट और रियर व्यू मिरर में है. ये कौन थे? ये टॉप लोगों में से एक है. इस काम में? कार्स चुराने में? आप क्या कर रहे थे? अपने क्या किया? ओ, मैंने एक ट्रैक्टिंग डिवाइस को डिसेबल कर है. वो भी अलग अलग जगाओं पर. तो अभी आपने जब उन्हें फोन पर कार का मॉडल और मेक बताया तो उन्होंने आपको इन्फोर्मेशन देदी? अहाँ. उसे कार्स के बार में सब मालूम है. क्या जानते हैं कि आप कोई कार्स चुराने की फिराख में है? हाँ. तो बहुत कम मामलों का ही पता लगा पाई है. बड़े खिलाडी तो अब भी इस खिल का हिस्सा है. कार बिजनिस का सालानों करोबार, करोणों अर्भों का है. क्या कोई चाहेगा कि लोगों की इतनी मोटी कमाही रुख जाए? मैंने इनसे पूछा कि क्या ये किसी आक्टिव प मुझे किसी ऐसे को ढूणना होगा जो मुझे पर भरोसा कर सके और दिखा सके कि ये राकेट कैसे काम करता है. मैंने ड्रग ट्राफिकिंग अंडर वर्ल्ड के अपने एक पुरानी कनेक्शन की मदद लेने की सोची. उसने मुझे बताया कि जब उसके डेलर किसी जॉब के लिए निकलते हैं, तो कुछ घंटों के लिए कार चोरों से एक चोरी की कार किराई पर लेते हैं. तो उस कॉन्टाक्ट ने एक शक्स के साथ एक मीटिंग फिक्स कर ली है, जिसका नाम है क्लिप्टों. बहुत बार पहले भी एक काम कर चुकी हूँ, पर हमेशा गबरात होती है. कैसी हैं आप? बड़ीया, आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ. सबसे पहले हम जरा आसपास देखते हैं कि क्या लिस्ट में हमें जो दो कार्स दी गई हैं, वो यहाँ पर हैं या नहीं? ओके, कौन सी कार्स हैं वो? फिलहाल हमें एक मेसीडीज और एक नीसान दून रहे हैं. हमें होश्यार रहना पड़ेगा क्योंकि कभी-कभी मालेक आ जाता है और हम पर गोली चला देता है. कर देख रहे हैं, आप वो कार्स देख रहे हैं. हाँ पर गोड़ी तान रखे हैं न? वो कार के आगे से गोड़ी तान अटा रहे हैं, ताकि कार को भाहां से निकाल सके हैं. तो उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया है, वो तेखिये, वो तेखिये, आप देख रहे हैं? Oh my god, देखा आपने? उन्होंने कार को खोल दिया और इसमें पांच सेकंड भी नहीं लगे. उन्होंने किया क्या, कुछ हैंडल के साथ किया, एक आवाज आई और दर्वासा खुल गया. आपने यह सब देखा, उन्होंने विंडू का शीशा नीचे किया और हाथ हिलाकर निकल गया. मैं यह सब देखकर पूरी तरह कंफ्यूज़ हूँ. ओ माइ गॉड, समझ ही नहीं आ रहा. यह सब जो हो रहा है, उसे देखकर क्या कहूँ? क्या बात है, अब वो बहुत तेजी से जा रहे हैं और हमें उनके साथ बने रहना है. इस वक्त हम एक चोरी के कार के पीछे पीछे चल रहे हैं. और अब यह कार पार्क की जा रही है. वाकई मैं हैरान हो गई. आपको कार चोरी करने में सिर्फ पांच सेकंड का वक लगा. बलकुल, अलग जपकता ही हो गया. लेकिन आपको शायद हैनल के साथ कुछ दिक्का आएगी? दरसल हमारी की से कार लॉक खुल नहीं पाया था. तो फिर लॉक को खोला कैसे? यह सीक्रिट है, मैं आपको बता नहीं सकता. ओके, तो फिर जब आप अंदर गए तो इगनीशन चालू कर दिया. आपको मर्सडीज इस इलाके में मिल जाएगी? आप जानते हैं इस इलाके को? यहां काफ़ी white लोग रहते हैं और ये लोग बहुत अमीर हैं, अरपति हैं ये लोग भी बहुत से लोगों को धोका देकार इतना पैसा कमाते हैं अगर अमीर भी दूसरों को धोका देते हैं तो हम क्यों नहीं दे सकते लेकिन आपने कभी सोचा है कि जब लोग सुबह उठेंगे उन्हें उनकी कार नहीं मिलेगी तो कैसा लगेगा उन्हें तकलीफ नहीं होगी इनको ते सर्फ कार चोरी होगी इसके लावा इनका कुछ नहीं जाएगा ये लोग बैंक से चोरी करते हैं इनको इंशॉरंस का पैसा मिल जाएगा लेकिन इंशॉरंस क्लेम्स के बुगतान का असर तो उन लोगों पर भी पढ़ता है जिन्होंने खुद क्लेम नहीं लिया होता हाँ बिलकुल बिलकुल लेकिन इससे मैं कैसे बुरा बना वो जब भी अपनी गन मेरी तरफ तांता था मैं उसे कहती थी नो प्लीज मुझे मत मारना ऐसा मत करो प्लीज क्योंकि उसे देखकर लग रहा था कि वो कुछ भी कर सकता है वो मुझे अपनी गन से हिट कर रहा था तो आपके क्रू में कौन होता है? मेरा एक स्पोर्टर होता है जो गाड़ी से उतर कर सड़क पर नज़र रखता है अगर उसे कोई पुलिस वाला दिखता है तो वो सीटी बजा कर सिगनल देता है मेरा ड्राइवर मुझे उस जगा पर ले जाता है वो तिंटेड शीशे वाले ट्रक में है बस वो थोड़ा सा दूर पाक करता है और फिर हाँ मेरा एक और दोस्त है जो उससे थोड़ा और आगे खड़ा होता है गाड़ी लेके नज़र रखने के लिए? हाँ बिलकुल नज़र रखने के लिए वो उसे सिगनल देता है और वो अगले वाले को मुझे कम से कम दो ब्लोक्स को कवर करना होता है मैं किसी भी आहलत में दोबारा जेल नहीं जाने वाला और कभी आप पर गोली चली है? हाँ, कई बार गोली चली है मुझ पर ओ माइगाड अगर लोग बाहर आगए तो मुझे तो डर लग रहा है ओ माइगाड ये जिसके भी कार है मुझ उसके लिए अफसोस हो रहा है ये तो कमाल हो गया यकीन ही नहीं हो रहा कार चोरी हो गई कलेप्टो से बात करने के दौरान मेरे दमाग में इन इंटरनाशनल आपरेशन्स की organizational structure का ख्याल आने लगा कलेप्टो जैसे चोरों के गिरहों इस सिस्टम में सबसे नीचे है मुझे पता चला है कि किसी कार को चुराने पर ये जल्द से जल्द उससे चुटकारा पाना चाहते है लेकिन कैसे और ये कार किसे देते है मुझे यही जानना है और ये लोग इस सिस्टम का अगला लेवल है आपने आज जो कार पारकिंग लॉट में चोड़ी है उसका क्या होगा? वहाँ पे लोग आएंगे उन्हें क्लीन करेंगे और फिर उन्हें वहाँ से ले जाएंगे क्लीन करने से क्या मतलब? क्लेप्टो कई साल से कार चोरों के गिरहों के सरगना है तो इस धंदे में उनका करियर काफी आगे बढ़ चुका है अब तो ये तब फेंस नाम की एक पोजीशन में भी काम कर रही है ये काम करना आपने कैसे सीखा? मैं जब छोटा था तो बॉडी शॉप्स में काम किया करता था मेरे फैमिली मेंबर्स कार चुराते थे तो वहीं से हुनर सीखा है मैंने फेंस इस उपरेशन के मीडियम लेवल पर आते हैं उनका काम है ये इंतिजाम करना कि चुराई कई किसी कार को लोग चोरी की कार के दोर पर पहचान न ले और इसके बाद क्या होता है? लो जैक्स ताकि कार का पता ना चल सके तो आपके पास इसके लिए कोई शक्स है जो जीपियस को ढून कर हटा देता है उसके बाद क्या होता है? हम नमबर बदल देते हैं विन नमबर्स और इसके लिए एक और शक्सा जो विन नमबर्स को उठाता है वेहिकल आइटिफिकेशन नमबर या विन एक ऐसी अनोठी आईडी होती है जो कार पर फैक्टरी के निकलने के टाइम से ही होती है क्लेप्टो ने नहीं बताया कि वो विन कैसे बदलती है लेकिन एक नया विन नमबर मिलने के बाद वो उससे मिलते जुलते नए स्टाइल और रेजिस्टरेशन डॉक्यूमेंट्स भी बनवा लेती है और हर कार से आप कमाते कितना है ये कार पर डिपेंड करता है क्लेप्टो को हर प्रोसेस से जुड़े इंसान को पैसा देना होता है की आती है तीन लाग की की तीन लाग रुपे में आती है सवा दो लाग रुपे हर चोर को डेड़ लाग विन फॉर्जर को 75,000 GPS डिसेबल करने वाले को इन सभी लोगों को पैसा देने के बाद आपको मुनाफा होता है इतने सारे खर्चों के बावजूद इनको मर्सिडीज यसी कार के लिए 9,00,000 रुपे का मुनाफा हो जाएगा जिस खरीदार ने इसकी फर्माईश की होती है उसे एक कार बेश दी जाती है इसे कंटीनर में भीजा जाता है और उसके बाद यह आपको कभी नहीं देखती अब कार इस नेटवर्क के अमेरिका के हिस्से में मौझूद आखरी प्लेयर के पास पहुँच जाती है जो है शिपर यह कोई सामान तो है नहीं जिसे आप चुपकेच से किसी दूसरे देश में ले जाएं अब मैं फिर नमबर वन के पास जा रही हूँ उन्हें इस काम का कई साल का तजुर्बा है उनका कहना है कि उन्होंने बीते सालों में ये काम बहुत बार किया है सही संख्या तो याद नहीं पर कुछ हजार कारें तो ड्रॉप की होंगी ये कंटेनर्स जाते कहा है अलग-अलग देशों में इन देशों के नाम पता है नहीं क्योंकि इसका मेरे काम से कोई मतलब नहीं नमबर वन मुझे उस जगह ले जाने को राजी हो गए है जहां वो शिपर से मिलेंगे लेकिन चेतावनी भी दी है कि इस प्रोसेस में ये स्टेज सबसे खतरनाक है आप यहां गेट के सामने पाक की गई कास्ट देख रही हैं? यहीं पर हम लोग कास्ट को लाते थे उन्हें कंटेनर्स में चड़ाते थे हम नहीं जानते कि चोर आजरात चुराई हुई कारों को इन कंटेनर्स में चड़ाएंगे या नहीं लेकिन अगर चड़ाएंगे तो यहां रुकना खतरे से खाली नहीं देखिए यह कार अब भी खड़ी है यहां रहना खतरनाक है क्योंकि हमें नहीं बता कि यह लोग क्या कर रहे हैं हाँ, यहां कैमरे हो सकते हैं और वो हमें देख सकते हैं अगर कोई शक्स M16s और AK47s जैसे हतियार लेकर खड़ा हो तो आप सवाल नहीं पूछते हैं इन बिजनस को चलाने वालों के पास हथियार होते थे, आपको डर नहीं लगता था? पहली बार तो लगा था मैंने नमबर बन से दबाव दे कर पूछा कि इन कार रिंग्स के असली सरगना कौन है लेकिन या तो उन्हें पता नहीं है या वो बता नहीं रहे तो किसी अठ्छे जर्नलिस्ट की तरह मैं ध्यान दे रही हूँ पैसे पर मैं जा रही हूँ नीवर्क जहां इन स्मगलर्स के रास्ते में एक आखरी बाधा और मौजूद है वाँ, क्या नजारा ये बढ़िया है कमाल है हाँ, सच मुच वाँ, क्या नजारा है ये जीब बहुत ही खुबसूरत है क्या बात है दूसरा दर्वाजा भी खोलो वाँ, तो ये चुराई हुई कार हो सकती है हाँ, हो सकता है मतलब इस काड़ी को चुराया गया है दो गाड़िया है मर्सिडीज बेंस भी है ओ, ये रही रागे की तरफ मर्सिडीज बेंस है और यहाँ जीप है ब्राइड न्यू, 350 वाँ, ब्राइड न्यू ये दोनों बिल्कुल नई कार है यहाँ कुछ शिप तैयार खड़े है यूएस कस्टम्स और बॉर्डर प्रोटेक्शन का मुख्य ध्यान अमेरिका में आने वाली ड्रग्स का पता लगाने पर होता है यहाँ से बाहर जाने वाली चीज़ों पर नहीं यहाँ तो एक के बाद एक कतारें लगी है यहाँ हजारों कंटेनर्स है यह इस्ट कोस्ट का सबसे बड़ा पोर्ट है इन लोगों का अंदाजा है कि यह अमेरिका से बाहर जाने वाली बहुत थोड़ी सी कार्स का ही पता लगा पाती है यह विन नमबर है? और जिस कार थेफ्ट रिंग्स की जाँच परताल मैं कर रही हूँ उस सिलसले में यह अच्छी खबर है यह रिपोर्ट तो बिल्कुल पॉजिटिव है पॉजिटिव से मतलब चुराई हुई है यह आपको फॉरन पता चल जाता है हाँ बिल्कुल इसके अंदर देखें तो अभी भी एक मोबायल चार्जर नजर आ रहा है मतलब उस आदमे की इननीजी चीज़ें इस गाड़ी में मौजूद है जिसकी यह गाड़ी है यह सड़क से चुराई गई है सड़क से चुराई गई है अच्छा तो जब आपको यह पता चल गया है कि यह कार चोरी की है तो आपको इसके मालिक का भी पता चल जाएगा तो आप इसे लौटा आ देंगे या इसके क्या होगा इंशुरेंस कमपनी पहले ही पेमेंट कर चुकी है तो फिर उनके वापस मिलने के chances बहुत कम हो जाती है ये चारो cars एक ही container में थी सबसे आखिर में थी ये Escalade और इसमें personal चीज़ें भरी पड़ी थी इसमें guns भी हो सकती थी इसमें कई तरह की drugs वगेरा भी हो सकती थी ये तीन cars एक container में थी देखिया इन में से दो salvage cars थी यानि accidental और यहां ये हाल ही में आई Land Rover है और इसने मेरे कान खड़े कर दी है क्यों? क्योंकि मुझे ये काफी अजीब लग रहा है 2021 की Land Rover को दो accidental cars के साथ रखने पर उसे नुकसान हो सकता है यहां से हर साल कितनी cars export होती होंगी? अगर मैं ये सोचूं कि सिर्फ 310 कारसी चोरी हुई तो ये सच नहीं है ये तो भूसे की ढेर में सुईन हुणने जैसा है तो इस सबसे कमाई किसकी हो रही है? इस धंदे से जुड़े सभी लोगों की कमाई हो रही है पर सबसे ज़्यादा किसकी होती है? इस अपरेशन से पैसा कमाने वाले असली लोग यहां अमेरिका में है ही नहीं तो अगर ओवर्सीज में इस धंदे में इतनी कमाई है तो इससे सवाल पैदा होता है कि इस अपरेशन में सबसे उपर कौन है और क्या मैं उन लोगों को ढून पाऊंगी? कोई कार चोरी होने के बाद कितनी दिर में ऐसे कंटेनर में पहुंच जाती है? मान लीजे, कोई न्यू यूयॉर्क में किसी कार को चुरा कर, किसी कंटेनर में डालता है, तो अगले कुछ घंटों में ये टर्मिनल पहुँचकर भेजे जाने के लिए तैयार हो जाए जाए निया रफ्तार बहुत तेज है उसी दिन या अगले दिन निकल जाए ये कार्स को शेहर के बाहर से चुरा कर ट्रक में डालकर न्यू जर्जी ले जाते हैं फिर वहां से किसी कंटेनर में रखकर कई अलग अलग जगहों पर भेज देते हैं इस्ट कोस्ट से चुराई जाने वाली कारों की सबसे पॉपिलर डेस्टिनेशन्स में से एक है अटलांटिक महसागर के पार आथ हजार किलोमीटर दूर मौजूद वेस्ट आफ्रिका किसी विकाशील देश में कार खरीदने का मतलब है मिडल क्लास में एंट्री पाजाना और घाना में तो ये बात बखुबी नजर आती है जो दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ रही एकॉनमीज में से एक है आप इसकी राजधानी अक्रा में घूमेंगे तो आपको माहौल में जोश और मौके का एहसास होगा बढ़ती एकॉनमी का मतलब ये भी है कि अब लोग थोड़ी कमाई करने लगे हैं लिहाज अब वो एक बहतर जिंदगी भी चाहेंगे और बिना कार खरीदे वो एक बहतर जिंदगी जी नहीं सकते है यानि घाना में ये एक बड़ी इंडस्ट्री है हाँ, हमें एक विकास शील देश हैं और कोई चाहता है कि उसके पास कार हो ग्रैजुएट होने के बाद लोगों की अगली खौईश होती है कार खरीदना हम इन जनाब को पीटर कहेंगे ये एक लोकल इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट है और ये मुझे बता रहे हैं कि बढ़ती आमदनी ने चोरी की कार्स जैसे नए ब्लाक मार्केट्स के दर्वा से खोल दिये हैं अगर किसी को पता चला कि आप मेरी मदद कर रहे हैं तो क्या होगा? इसका मतलब ये होगा कि आपके जान को खत्रा हो सकता है इसमें इतना खत्रा है? इसमें बहुत खत्रा है पहली बात ये कि आपका सामना एक ऐसी सोसाइटी से है जहां लोग ये मानते ही नहीं है कि इस तरह के आक्टिविटी की जाच परताल होनी चाहिए तो आपको लगता है कि जो लोग ऐसी कार्स खरीदते हैं उन्हें पता ही नहीं चलता कि ये चोरी की हैं बहुत से लोगों को नहीं मालूम होता कुछ को होता है? जीयां, पर जिनेंभी पता होता है वो परवाह नहीं करते क्योंकि यहां कास बंती तो है तो इन कास के यहां आने से किसी लोकल इंडस्ट्री पर कोई फर्क नहीं पड़ता गाना में मौझूद ज्यादतर कार्ज इंपोर्ट होती है सच यह है कि यह देश में इंपोर्ट होने वाली नंबर वन आइटम है लोग ज्यादा शान की जिना चाहते हैं अगर आप स्कूल के किसी पुराने दोस्स से मिलें तो वो आपकी कार्ज से आपको आखते हैं इसलिए हर कोई अच्छी कार्ज ड्राइव करना चाहता है चाहे वो सस्ती हो या फिर चौरी की इसलिए कार्ज से जुड़ी ये ब्लैक मार्केट इंडस्ट्री यहाँ हूँ फल फूल रही है तो आप मुझे इस प्रोसेस के बारे में बता सकते हैं चब कार्ज आती हैं ये कार्ज यहाँ लोगों को फ्रॉड बॉइस से मिलती हैं क्या कहते हैं इने? तो इस कार बिजनेस से जुड़े लोगों को कहा जाता है फ्रॉड बॉइस? लेकिन ये नहीं पता कि ये शक्स क्या रोल निभाता है एक शक्स है जो इस कार बिजनिस से जुड़ा हुआ है और हमसे बात करने वाला है तो हम उस जगा जा रही हैं जो उसका घर या बिजनिस प्लेस कुछ भी हो सकता है दिन तेजी से ढ़ल रहा है और कुछी देर में अंधेरा हो जाएगा और मैं नहीं चाहती कि इस अंजान जगा पर मैं भज़ जाओं लेकिन ऐसा नहीं हुआ ओके पहली मैं बाहर जा रही हूँ मुझे नहीं मालूम था कि मैं इस पूरे आपरेशन के नर्व सेंटर में कदम रख चुके हूँ आप चाहें तो अपना मास्क फिर से लगा सकते हैं सोरी मैं आपको किस नाम से पोकारू शाड़ वॉकर शाड़ वॉकर ये आपका ओनलाइन नाम है ये मेरा ओनलाइन नेम है डाक वेपर अकरा के बाहरी इलाके में मौजूद एक अपार्टमेंट में मेरी मुलाकात हुई एक ऐसे ही बदनाम फ्रॉड बॉई से आप क्या करते हैं बता सकते हैं? मैं यहाँ पर हैकिंग करता हूँ हम आपको मिमिक कर सकते हैं हम आपके बैंक अकाउंट क्रेडिट कार्ट के बारे में इंफोर्मेशन पा सकते हैं और यहाँ जो मिला वो इस पूरे ऑपरेशन की जान थी तो आप डाक वेप पर जाएए ओके डाक वेप कोई ऐसी जगा नहीं है जहां तक आप अपने नॉर्मल ब्राउजर से पहुँच सकते हैं यहां सब कुछ बेनाम है यह डार्क वेप तक पहुँच हासल करके अंडरग्राउंड हैकर फोरम्स में लॉग कर लेते हैं जहां कोई भी प्रोड़क्ट सेल पर होता है ओ कोकेन यहां तो कोलम्बियन कोकेन भी है लोग यहां गन्स जैसी चीज़े भी खरीच सकते हैं यह क्रेडिट कार्ड इंफोमिशन है जो बेची जा रही है अच्छा इससे कोई बेच रहा है अगर आपको कभी अपने फेवरेट रीडेलर से एक बड़ी डेटा ब्रीच के बारे में माफी नामे वाली इमेल मिले इस साइबर अटेक से करी 5 करोड फेस्बूक यूजर्स प्रभावित हुए है 10 करोड से जादा कैपिटल वन प्रेडिट कार्ड कॉम्परमाइज हुए है क्रिमिनल्स क्रिप्टो करणसी में बेनाम तरीके से बहुत कम रकम पर आपके क्रेडिट कार्ड की इंफरमेशन खरीद कर एक फ्रेश कार्ड पर लोड कर सकते हैं और फिर आप इस सारी इंफरमेशन का क्या करते हैं हमारे ग्रूप में ही कोई होता है, जिसे हम ये credit card information दे देते हैं, आगे वो इसे सम्हालता है अमेरिका में? हाँ चोरी के credit card और एक नकली ID के जरिये, ये लोग किसी car rental company के पास जाकर, किसी car को किराई पर लेकर, उसे आराम से 8000 km दूर अकरा तक पहुचा सकते हैं ना उसके शीशे तूटे होंगे, ना जाली कीज होंगी, ना car jacking, एकदम साफ सुथरा तरीका अब मुझे समझा रहा है कि मैं किस शक्स के पास खड़ी हूँ, ये कोई छोटा मोटा मुर्गा नहीं है, ये एक technological हर्फन मौला है, जो इस पूरे operation को चलाता है, और इनके पास एक और ट्रिक भी है तो मान लीजे कि ये car जा रही है नियू यॉक से गाना? हाँ, उन्हें पहले पैसे देने होंगे यानि इंपोर्ट फी हाँ, रकम बहुत बड़ी होती है, तो वो इसे चुका नहीं सकते इंपोर्ट ड्यूटी, car की market value की 20% तक हो सकती है, तो अगर कोई नई range rover 75 लाक रुपे की है, तो उसे 15 लाक तक देने होंगे मुझे इनके तरीकों ने हैरान कर दिया, पुराने तरीके सिकार चुराने वाले अपने American contacts के अलावा, गहाना के इन sophisticated operators ने Americans की car पर हाथ साफ करने का दूसरा और ज्यादा शादर तरीका ढून लिया है, ये सारी चीजें इस operation के सरगना की तरफ इशारा कर रही है, और वो जो भी हो, मैं उससे रूबरू मिलना चाहती हूँ, क्या आप car business के दूसरे हिस्सों से चुड़े किसी शक्स को जानते हैं? एक कॉंटाक्ट मुझे वो ब्रेक्थ्रू दिला ही देता है, जिसकी मुझे तलाश थी, एक मास्टर माइंड के साथ मीटिंग. टां लुड़े किसी शक्ता कर। देख और लुड़े कि दो प्रवस्टास को जानते हो, मैं एक कहा दो यदिता हैं किसी शक्ता की अिस थीजड़े को आदाए में आदिस्टे विलना चाहता है, वो जाएक्टले को चाहता है. हाई शुक्रिया हमसे मिलने के लिए यह कार कौन सी है? यह कौन सा मॉडल है? यह है, Mercedes-Benz C250 बढ़िया कार है और क्या यह जोरी की कार है? हाँ, यह अमेरिका से आई है अमेरिका में कहां से? मुझे नहीं पता कि अमेरिका में कहां से आई है अंडर वर्ल्ड के इस शक्स से मिलते हुए मुझे थोड़ी टेंशन हो रही है इन्होंने कहा है कि मैं इन्हें आइवन का हूँ और यह मुझे जैसे आंक भी रही है यह कार घाना कप पहुँची? दो या तीन महीने पहले क्या इसमें लोग इंट्रेस्टेट है? यह कार एक गराज में है तो… ओ यानि किसी कार डीलर के पास अमेरिका में इसी कार डीलर के पास थी है अचा और यहां ऐसे कई है फिलाल मेरे पास बस यही कार है मैं इसे अंदर से देख लूँ? हाँ, जरूर आराम से देखिए सोचकर अजीब लगता है कि कुछ महीने पहले यह कार अमेरिका में किसी और के पास थी इसके अलावा इस शिप्मेंट में और कौन सी कार आई थी? यह तीन, चार या पांच, छे की कंसाइनमेंट में आती है मूड जरा रिलाक्स हो गया है लग रहा है यह जनाब थोड़ा खुल रही है यह बता रही है कि इनका ग्रूप अक्रा में सबसे बड़े ऑपरेटर्स में से एक है और यह थोक में चोरी की कार्स खरीदते हैं इस कार के कितने पैसे दिये? इसके? हाँ कार के हिसाब से ही पैसे मिलते हैं वो तो है, पर कितने अंदाजे के लिए बताएंगे मुझे? मैं इसका जवाब नहीं दूँगा इसका आंसर मेरे पास नहीं है पर आखिर कार ये जना बढ़ गए मेरी पूरी कोशिशों के बावजूद इन्होंने मेरे ज्याततर सवालों के जवाब देने से इनकार करना शुरू कर दिया इससे कैसे खोलो? तो मैंने और ज्यादा तहकीकात करते हुए इस मिस्ट्री कार के बारे में और जानने की कोशिश की ओ यह ऐसा इसलिए क्योंकि यहां से जेपीएस निकाला है न? अहां शायद इसकी यही वज़ा होगी देखिए इसके साथ छेड़ छाड़ की गई है यहां पर क्या है? क्या यह रेड लापस्टर है? यहां रेड लापस्टर है क्या? नए ओ माई गॉड वर्जीनिया जरा दिखाईए बस एक बर दिखाना जरूर जरूर यानि यह तो पता चला कि यह शक्स वर्जीनिया में था मुझे नहीं पता तो आप इस बात को चुपाने की कोशिश कर रहे हैं यह इसे दिखाना नहीं चाह रहे हैं इस पर वर्जीनिया का नाम था पर भरोसा कीजिए मैं किसी को नहीं बताऊंगी एक मिनट मेरा फोन आ रहा है हो सकता है कोई इस कार को खरिदना चाहता हो यह उसका फोन हो कोई खरिदारी होगा शायद पैसा आने वाला है वो जा रहे हैं लीजिये जनाब गए पर जाते जाते मैं जो बुलवाना चाहती थी वो बोल ही गए यह इंटरव्यू यहां के एक बड़े प्लेयर के गुर्गे का था जिसने काफी कुछ बता दिया यह थी वो चोरी की Mercedes Benz जो अमेरिका से कुछी दिन पहले यहां पहुँची है मैं इस कार की हिस्टरी के बारे में और जानना चाहती हूँ यह किसकी थी क्या वो इसे मिस्स कर रहा है क्या उन्हें पता है कि यह कार अब है कहा इधर अमेरिका में मुझे इस मिस्टरी कार के बारे में डिटेक्टिव पॉला ब्रुनेटो से कुछ जानकारी मिले जो है कनेक्टिकट स्टेट पुलिस में यह सालों से कार चोरी करने वाले गिरोहों को इन्वेस्टिगेट कर रही है मैंने इसके विन को देखा था यह 2014 की Mercedes Benz है इसका काफी बड़ा अक्सिडेंट हुआ था जिसमें यह बरबाद हो गई थी तो इसे कोई ड्राइब नहीं करने वाला पर आप बता रही है कि आपने इस कार को आफ्रिका में ड्राइब की जाते देखा है और यह ठीक हालत में थी? हाँ, वो एक बहुत खुबसूरत कार थी तो शायद आपने चोरी की गई कार देखी होगी और इसका विन नमबर उस कार का है जिसका फ्लॉरिडा में बहुत बड़ा एक्सिडेंट हुआ था किसी चोरी हुई कार के विन नमबर पर तो पुलिस की निगाह रहेगी पर किसी बरबाद कार के विन पर नहीं यानि मैंने जो कार देखी उसका विन नमबर उसका असली नमबर बिलकुल नहीं होगा मुझे इस बात को लेकर काफी शक है कि आपने आफरिका में जो कार देखी वो यही कार थी उस कार पर दूसरी कार का विन नमबर था और अब वो कहीं और चल रही है किसी की मिली भगत से फ्रॉड बॉइस ने चोरी के कार पर उसी मेक और मॉडल का विन डाल दिया जो उनके हाथ एक सैल्विज आॉक्षन में लगा था तो अगर कार पोर्ट से निकल आए तो फिर चिंता की बात नहीं होती इससे एक सवाल पैदा होता है कि इन आपरेशन्स में किसका हुक्म चलता है और ज्यादतर कमाई किसकी होती है मुझे इन सवालों के जवाब चाहिए थे तो मैंने आईवन से सवाल पूछा कि क्या वो दुबारा मुझसे मिलेंगे हमारी पहली मीटिंग में उन्होंने ज्यादा इंफोर्मेशन नहीं दी थी और ऐसा कम होता है कि आपकी अगली मीटिंग बॉस से हो जाए पर मुझे उमीद है ऐसा होगा मुझे पता है कि वो बहुत कुछ छिपा रही है हमसे कहा गया था कि हम इस चर्च के पासवाले पार्किंग लॉट में इंतिसार करें ओके उन्हें हमसे यहीं पर मिलना है यकीन नहीं था कि जनाब आएंगे या नहीं शायद यहीं वो शक्स है हाँ उन्होंने कार पार्क कर दी है और अब वक्त है आक्शन का मैंने घाना में कार चोरी के काम से जुड़े एक टॉप फ्रॉट बॉई को एक रेर सेकंड इंटर्व्यू के लिए राजी कर लिया है उमीद करती हूँ कि मुझे इनसे पता चल पाएगा कि कार चोरों की ये दुनिया कैसी होती है और यहाँ पर एक और क्लब है और यहाँ पर बहुत सी फैंसी कार्स है मर्सिडीज है यह मुझे एक ऐसे एरिया में लाए है जो अक्रा में नाइक लाइफ के लिए मशूर है यहीं इनके साथी फ्रॉट बॉईज अपने क्लाइंस से मिलते है यहाँ तो बहुत सारी मर्सिडीज है हाँ सारी महंगी गारी है कैसराटी क्या यह भी चोरी की है हो सकता है यहाँ जादतर कार्स चोरी की है क्या वाकई हाँ यहाँ जादतर बॉईज मस्ती करने आते है वो टॉप लोग जो कार्चोरी के इस बिजनस से जुड़े हैं इसी तरह कुछ फैमिली जेनेरेशन्स ने पैसा कमाया है आप कितने पैसे के बात कर रहे हैं? करोडों रुपे की क्योंकि अब ये बिजनस से कॉम्पिटिशन बन गया है कि किस के पास लेटिस्ट कार्ज हैं और इससे आपके कनेक्शन साबित होते हैं अब तक मैं ये सोच रही थी कि इन आपरेशन्स के पीछे दिमाग है अमेरिकन क्रिमिनल्स का और वेस्ट आफरिका उनकी चोरी की कार्ज के लिए एक बढ़िया मार्केट साबित हो रहा है हमारे यहां कॉन्ट्रक्टर्स हैं जो आपको महेंगी से महेंगी कार्ज अवेलेबल करा सकते हैं तो सबसे ज़्यादा मुनाफ़ा कौन कमाता है जो कार बेचता है वो कमाता है अब ये आखिरकार राज खोलने लगे हैं और पता ये चला कि मामला दरसल उल्टा है तो ज़्यादा तर पैसे आप कमाते हैं हाँ, मैं ही सबसे ज़्यादा पैसे कमाता हूँ फ्रॉड बॉइस सिर्फ खरीदार ही नहीं है वो इस ऑपरेशन के मास्टर माइन भी है और इस गयर कानोनी काम के लिए उन्हें अमेरिकन क्रिमिनल्स का साथ मिल गया है तो ये चेन अलग-अलग है यानि आपको नहीं पता कि दूसरी तरफ क्या होता है हमें पता नहीं होता ठीक है, और इससे कारोबार सेफ रहता है हाँ, आप सही कह रही है दर असल वेस्ट अफरिका में मौजूद आइवन जैसे लोगी इन इंटरनाशनल कार थेफ्ट रिंग्स में सबसे उपर होते है अफरिका में सब को सस्ती चीज़ चाहिए यानि अमीर भी सस्ती कार सरीते है हाँ, अमीर भी सस्ता माल लेते है तो अगर किसी लक्जिरी कार की कीमत बाजार में 90 लाग होती है तो वो कार यहाँ पर 45 लाग में बिक रही होती है और ये तो डील है हाँ, बहतर डील है पर क्या इतनी सस्ती कीमत से किसी को शक नहीं होता? बला शक किसको होगा? पर किसी को तो शक हो सकता है, है ना? मतलब खरीददार सोच सकता है कि कार इतनी सस्ती क्यों है? उन्हें कैसे पता चलेगा? कोई नहीं जान पाता. यानि जणे गहरी हैं. यहाँ पर सिर्फ चोडी की कार्ज का ही बिजनस नहीं होता, यहाँ और भी कई कारोबार हैं फ्रॉड बॉइज, जैसा की नाम से ही जाहिर है, हमेशा अगले मौके, अगले स्कैम की तलाश में रहते हैं कि सारा धंदा डार्क वेब पर होता है, मैं एक बिजनस कर रहा हूँ, और यह जैसा भी है, इससे प्रॉफिट कमाना चाहता हूँ यान इनके हाथ हर तरह की क्रिमिनल अक्टिविटीज से जुड़े हूए हैं, मनी लॉन्रिंग, रुमेंस कैम्स, गोल्ड फ्रॉड, ये एक ऐसे बढ़ते सिंडिकेट का हिस्सा है, जो मेरे अंदाजे से कहीं ज्यादा बड़ा है मेरा ध्यान बस कार को बेचने और पैसा कमाने पर होता है, मुझे दूसरों के एमोशन से कोई मतलब नहीं है पर क्या मन में बिल्कुल नहीं आता कि आप उनके पास कार नहीं होगी, हो सकता है उन्होंने अपनी सारी सेविंग्स से वो कार खरीती है जब मुझे पता चलता है कि कोई अपनी कार चोरी होने से परिशान था, तो मुझे गिल्टी महसूस होता है पर मुझे उसके रोने की आवास तो नहीं आती, वो दूर है तो गिल्टी महसूस नहीं होता जब चोरी और कार के बिखने वाली जगा के बीच इतना फासला हो, तो जाहिर है कोई अहसास होगा भी नहीं. तो बेशक इन्हें अफसोस ना हो, पर दूसरे तो करती हैं. आपको लोगों के लिए बुरा लगता है? हाँ, कभी-कभी. मैं खुद से पूछता हूँ कि ये पैसा शायद किसी के बेटे के ओपरेशन में कामा सकता है. हाँ, पर कुई मेरे साथ भी तो ऐसा कर सकता है, मेरे लिए तो कोई आसो भी नहीं बहाएगा. अगर आपको जेल हो जाती है, तो खुद से सवाल पूछते हैं अब. इतना रिस्क ठीक था? नहीं था. ये काम बुरा लगता है? नहीं. शाद मुझे कार के मालक के मुकाबले पैसे की जरूरत ज़ादा हो. अब कोई कार चुराने को लेकर कितने भी बहाने क्यों न बनाता रहे? सच ये है कि जब तक अट्लांटिक के इस बार से ओर्डर्स मिलते रहेंगे, ये सारा अंडर्ग्राउंड कारोबार यूँ ही भलता फोलता रहेगा. इससे रोकने वाला कोई है ही नहीं, है न? हाँ, ये अमेरिका में लीगल हो सकता है, पर इसमें मेरी गलती नहीं है. इस शेहर से रोजाना अंदासन कितनी कार्स चोरी होती होंगी? कई सो, सैंक्रो. मेरा बतलाब, हम सिर्फ यहाँ पर थोड़ी न चुराता है गाडियां. अगर आपको हॉन्डा कोट के दाम में बेंटली मिल जाए, तो आप उसे खरी देंगे ही. ये हर साल करीब 75 अरब का धंदा है, और सारा प्राफिट ही होता है. अब बताइए, कि ये कारोबार भला क्यों रुकेगा?